BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे शिक्षा जगत से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण खबरों पर। सबसे पहले बात करेंगे बीएड अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ी राहत है। 12,460 की काउंसलिंग आज से स्टार्ट कर दी जाएगी। मेरिट कट ऑफ डाउन करके सेकंड राउंड की काउंसलिंग ओपन टू ऑल करने का जो आदेश है सचिव बेसिक शिक्षा परिषद की तरफ से जारी किया गया है। जूनियर शिक्षकों की जो प्रमोशंस की प्रक्रिया है एक बार पुनः रोक दी गई है। क्या मामला है पूरी तरीके से चर्चा करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आपकी स्क्रीन पर जो पहली अपडेट है आप देख सकते हैं, दरअसल मामला जुड़ा हुआ है शिक्षक भर्ती की काउंसलिंग से। आप जानते हैं 12,460 की जो शिक्षक भर्ती है वो एक राउंड की काउंसलिंग हो चुकी है और 1 जनवरी 2024 को नियुक्ति पत्र भी वितरित किया जा चुका है। लेकिन विभिन्न जिलों की जो रिपोर्टें आ रही हैं उनसे 50% से अभी भी जो सीटें हैं प्रत्येक जिले में खाली हैं। ये न्यूज आप देख सकते हैं बलिया से प्रकाशित हुई है। इसमें 720 पद बलिया जिले में रिक्त हैं, जिनमें पहले राउंड की काउंसलिंग में महज 300 अभ्यर्थियों ने ही काउंसलिंग करवाई है। अभी भी इस पर 350 से ज्यादा जो पद हैं वो अभी भी रिक्त हैं। तो शिक्षक भर्ती का जो कहीं ना कहीं शेड्यूल है वो जारी किया गया है और आज से काउंसलिंग दोबारा स्टार्ट की जा रही है। ओपन टू ऑल किया गया है। आप जानते हैं इस भर्ती प्रक्रिया में शून्य और इक्यावन जनपद का विवाद है, जहां पर शून्य जनपद वाले जो जितने कैंडिडेट्स हैं उनका सिलेक्शन उनहत्तर हजार में अड़सठ हजार पाँच सौ की भर्तियों में हो चुका है। तो वहां पर जो पद हैं वो ऑलरेडी ज़्यादा वैक नॉट हैं, ज़्यादा सीटें वहां पर खाली हैं। तो इसकी वजह से अब अदर जितने डिस्ट्रिक्ट्स के कैंडिडेट हैं उनको सभी डिस्ट्रिक्टों में अलाउ किया गया है कि वो हर जगह अपनी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकती हैं और फिर जहाँ वो एक जगह नियुक्ति ले लेंगे तो उसके बाद ऑलरेडी और जगह से जितने में उनका नाम आया है वहाँ से ऑटोमेटिक वो हटा दिए जाएंगे। तो इस तरीके से पूरी भर्ती प्रक्रिया को ओपन टू ऑल करा दिया गया है, क्योंकि पद काफी ज्यादा रिक्त हैं। पिछले पांच साल से ये कोर्ट में घूम रही थी भर्ती और प-, पांच साल बाद ये भर्ती प्रक्रिया चल रही है। तो ऑलरेडी यहाँ पर जो कैंडिडेट थे वो कहीं दूसरी सेवाओं में निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं अटैच हो गए थे, तो इसीलिए जो पद हैं वो ऑलरेडी अभी भी रिक्त है। 50% से ज्यादा सीटें अभी भी खाली हैं, इसलिए भर्ती प्रक्रिया को ओपन टू ऑल करा दिया गया है। डियर बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट उत्तर प्रदेश में जो जूनियर के बेसिक विद्यालयों के शिक्षकों की पदोन्नति थी एक बार पुनः रोक दी गई है। यहाँ पर मामला बताया गया है कि जो 12,460 शिक्षक भर्ती का मामला है और शेष पदों पर भर्ती में जो प्रक्रिया स्टार्ट की जा रही है सेकंड राउंड की, उसकी वजह से चूंकि वही सॉफ्टवेयर है जिससे प्रमोशन होने था और वही सॉफ्टवेयर भर्ती प्रक्रिया के लिए भी है, इसलिए अग्रिम आदेश तक जो पदोन्नति है उसको रोक दिया गया है। ये बेसिक शिक्षा परिषद के जो प्रताप सिंह बघेल जी हैं उन्होंने स्पष्ट तौर पर कहा है। और पदोन्नति को लेकर के या विद्यालय आवंटन को लेकर के उन्होंने कहा है कि अलग से हम आदेश जारी करेंगे। हालांकि बीएड की तरफ से भी पदोन्नति को रोकने के लिए एक जो याचिका है वो लखनऊ खंडपीठ के सिंगल बेंच पर दाखिल की गई है और उनकी ये मांग है कि पदोन्नति ना की जाए, क्योंकि प्राथमिक लेवल से ऑलरेडी बीएड को हटा दिया गया है वन टू फाइव से। तो अब जूनियर में अगर आप प्रमोशंस कर देंगे तो वहां पर भी शिक्षकों की जो सीधी भर्तियां हैं वो नहीं हो पाएंगी और जो उच्च के पद आते हैं टीजीटी पीजीटी वहां पर काफी कम पद आते हैं, इसलिए जो हमारा भविष्य है वो अधर में है। तो आप जूनियर के जो प्रमोशंस हैं उनको रोकिए, वहां पर सीधी भर्तियां कीजिए। इसके लिए इन्होंने ऑलरेडी माननीय कोर्ट की दहलीज पर एक केस को रिट किया है और तब तक हो सकता है कि उस केस की भी सुनवाई हो जाए। हालांकि पदोन्नति को लेकर के एक और मामला लखनऊ खंडपीठ की एकल बेंच में विचाराधीन है और आज उस मामले की सुनवाई होने जा रही है, क्योंकि जो शिक्षकों की पदोन्नति का डाटा पब्लिश किया गया था वहां पर कुछ ऐसे जिले हैं जहां पर शिक्षकों के ऐसे भी नाम आए हैं जिनके पास पेपर टू क्वालिफाइड नहीं है, यूपी टेट हो या सीटेट पेपर टू हो, जूनियर का टीईटी क्वालिफाइड नहीं है और उनके भी प्रमोशंस किए जा रहे हैं, जो कि एनसीटी के रूल्स के अकॉर्डिंग पूरी तरीके से अवैध हैं, इलीगल हैं। यहाँ पर एनसीटी ने पहले ही बताया है कि उन्हीं का प्रमोशंस जूनियर में हो पाएगा जिनके पास जूनियर स्तर का जो टीईटी है वो क्वालिफाइड होगा। तो इसको लेकर के ऑलरेडी एक मामला माननीय कोर्ट पर खड़ा हुआ है और आज उस मामले की लखनऊ खंडपीठ की सिंगल बेंच में सुनवाई होने जा रही है। तो देखने वाली बात यह होगी कि शिक्षकों के प्रमोशंस होंगे भी या आखिरकार बीएड की जीत होगी और सीधी भर्ती यहां पर जूनियर में भी आएगी, क्योंकि अगर प्रमोशंस कर दिया जाएगा तो सीधी भर्ती के जो विकल्प हैं वो पूरी तरीके से बंद हो जाएंगे। डियर, बात कर लेते हैं अगली अपडेट की। अगली अपडेट आप देख सकते हैं, एक वर्षीय बीएड जो पाठ्यक्रम है उसको जल्द शुरू करने की जो कवायद है वो तेज कर दी गई है। मामला लखनऊ यूनिवर्सिटी का है, वहां की जो अध्यक्षता है इस पूरे मामले की कर रही हैं वो शिक्षा संकाय की वरिष्ठता वरिष्ठ प्रोफेसर तृप्ता त्रिवेदी जी कर रही हैं। ये ऐसा एक वर्षीय पाठ्यक्रम है जिसमें आप पीआरटी लेवल में भी इंक्लूड हो सकते हैं, माध्यमिक में भी, उच्च में भी, लेकिन उसके लिए आपको किसी एक गोल को ही सिलेक्ट करना होगा। ये नहीं कि आप इस कोर्स को करने के बाद पीआरटी में भी आए और जूनियर में भी जाएं, अपर में भी जाएं, ऐसा नहीं है। उसके लिए सिर्फ आपको एक गोल को सिलेक्ट करना होगा। ऐसा ये कोर्स डिजाइन किया जा रहा है जो एनसीटी की ओर से देश भर के उच्च शिक्षण संस्थानों के विशेषज्ञ शिक्षकों की निगरानी में एक वर्ष के बीएड को पाठ्यक्रम जो है वो क्रिएट कराया जा रहा है। तो अगर आप प्राथमिक में आने की सोच रहे हैं तो आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से एक वर्ष का बीएड कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए केवल और केवल आप फिर प्राथमिक तक ही रह जाएंगे, ना कि अपर के लिए, क्योंकि बीएड ये ऐसा कोर्स डिजाइन किया जा रहा है लखनऊ यूनिवर्सिटी के द्वारा जिसमें अपने गोल को ऑलरेडी पहले ही सेलेक्ट करना होगा। उम्मीद करता हूं सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।